आप बिना किसी कोडिंग के, बिना किसी स्क्रिप्ट के इस तरह का download timer अपनी website में लगा सकते हैं, जैसे अभी मैं ऑलरेडी लगा चुका हूँ। इसके ऊपर क्लिक करने पे यहाँ पर आपको टाइमर चलता हुआ दिखाई देगा और टाइमर खत्म होने के बाद फाइल ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएगी। आपकी website का बाउंस रेट कम हो जाएगा। प्लस अगर आप गूगल एडसेंस या उसका कोई ऑल्टरनेटिव यूज करते हैं तो आपकी इनकम भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। ये कौन सा प्लगइन है वो थोड़ी देर में बताऊंगा, पर इसकी सेटिंग्स के बारे में आपको सबसे पहले बता देता हूँ। जब भी आप अपनी पोस्ट लिखेंगे, ऐड न्यू पे जाएंगे और उसके बाद राइट साइड में ब्लॉक के अंदर आपको कुछ फीचर्स मिल रहे हैं, कुछ ऑप्शंस मिल रही है जिनको आपने यूज करना है। अभी आप देख रहे हैं मेरे बटन का साइज थोड़ा बड़ा है, आप अपने अकॉर्डिंगली इसे छोटा बड़ा बेसिक जैसा करना चाहते हैं कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट मैं इसे लार्ज पे रखूंगा, आप अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है यूआरएल सेटिंग्स, इसको आपने यहाँ से ऑन करना है और यूज एक्सटर्नल यूआरएल के बटन को भी आप ओपन करेंगे। यहाँ पे आपने वो वाला यूआरएल देना है जहां से आप फाइल डाउनलोड कराना चाहते हैं। आप चाहे गूगल ड्राइव में अपलोड करें, मीडिया फायर में अपलोड करें या फिर वर्डप्रेस में ही अपनी फाइल को अपलोड करने के बाद जो लिंक जनरेट होता है उस लिंक को आपने कॉपी करना है। एग्जाम्पल के लिए मैं मीडिया में गया, लाइब्रेरी में गया और अपनी एक फाइल पे मैंने क्लिक करा। यहाँ पे लिखा है कॉपी यूआरएल टू क्लिपबोर्ड, इसके ऊपर क्लिक करा और यहाँ पर जाके मैंने पेस्ट कर दिया। यहाँ से पेज को थोड़ा सा और ऊपर करेंगे। अब यहाँ पे आ रहा है customize सेटिंग्स मैनुअल। मैनुअल में आप खुद अपना टाइम सेट कर सकते हैं। सेकंड्स के हिसाब से आपको टाइम सेट करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल अगर आप दो मिनट का वेटिंग टाइम चाहते हैं तो आपको 120 सेकंड्स यहाँ पे टाइप करने पड़ेंगे। अगर आप मैनुअल नहीं करना चाहते तो नीचे आपको टाइमर की कुछ ऑप्शंस दे रखी है, जीरो सेकंड से लेके एक मिनट तक। अगर आप 60 पे क्लिक कर देंगे तो ऑटोमेटिकली आपका टाइमर 60 सेकंड्स तक चलेगा। एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे अभी मैनुअल करके सिर्फ आपको 5 सेकंड्स दिखा रहा हूँ। और जब टाइमर चल रहा होगा तो क्या मैसेज आना चाहिए उसको भी आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट इनका प्लीज वेट है, अगर आप चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। अब नीचे आपको कुछ और ऑप्शंस दिखेगी, बटन बैकग्राउंड कलर। अब आप ये जो कलर देख रहे हैं फ्रेंड्स बैकग्राउंड में, आप इसको चेंज करना चाहे कर सकते हैं। आप देखेंगे मैं यहाँ से कलर पे क्लिक कर रहा हूँ और बैकग्राउंड का कलर चेंज हो रहा है। आप चाहे तो बटन के टेक्स्ट का कलर भी चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। बटन के जो आइकॉन का कलर है यहाँ पे आप देखेंगे शो फाइल आइकॉन, इसको हमेशा ऑफ करें, नहीं तो ऊपर वो आइकॉन शो करता रहेगा। फाइल साइज को भी आप ऑफ रखें। लाइट एंड डार्क करेंगे तो फ्रेंड्स आप देखेंगे ये जो आपको डाउनलोड का बटन दिख रहा है, साइन दिख रहा है, ये यहाँ से हाइड हो जाएगा, मतलब लाइट हो गया और डार्क हो गया। मैंने इसे डार्क पे ही रहने दिया। अब बटन के बॉर्डर को आप जैसे मर्जी करना चाहे कर सकते हैं। सॉलिड करना चाहते हैं आप, डॉटेड करना चाहते हैं या फिर नन। यहाँ से मैं डॉटेड करके आपको कलर करके दिखा देता हूँ किस तरह का दिखाई देगा। और बॉर्डर की अगर विड्थ आप बढ़ाना चाहे तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं।
सॉलिड में भी इसी तरीके से दिखाई देगा। आप अपनी थीम के कलर के अकॉर्डिंगली इसे कस्टमाइज कर सकते हैं। आपने नोटिस करा होगा यही वाला कलर मैंने सेम इसी तरह का डिजाइन यहाँ पे रखा है। और उसके बाद पेज को थोड़ा सा और नीचे करेंगे। यहाँ पे आप कंडीशंस देना चाहते हैं तो दे सकते हैं कि आपका ये डाउनलोड बटन किस समय वर्क करे, क्या किसी ने आपकी website को लॉगिन करा है, एडमिनिस्ट्रेटर है, एडिटर है, ऑथर है, या फिर किसी ने आपकी website को सब्सक्राइब करा है। अगर इनमें से आप किसी भी चीज़ को यूज़ नहीं करना चाहते तो बाय डिफ़ॉल्ट इसे नथिंग में रहने देते हैं। अब यहाँ पे हमने अब लिंक भी लगा दिया, टाइमर भी सेट कर दिया। एक बार प्रीव्यू में जाके देखते हैं क्या ये ठीक से वर्क कर रहा है या फिर नहीं। इस तरह के download timer लगाने से ना ही आपके गूगल एडसेंस में कोई इफेक्ट पड़ेगा, ना ही आपकी website पे कोई नेगेटिव इफेक्ट पड़ेगा जिससे वो गूगल में रैंक ना हो। नेगेटिव इफेक्ट तब पड़ता है जब आप गूगल्स के रूल को फॉलो नहीं कर रहे या फिर आपके आर्टिकल के अंदर उतना दम नहीं है जो गूगल उसे अपने फर्स्ट पेज में शो कर पाए। यहाँ पे जैसे ही मैं डाउनलोड पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे मेरा टाइमर यहाँ पे स्टार्ट हो गया। फाइव सेकंड्स कंप्लीट होने के बाद ऑटोमेटिकली मेरी फाइल यहाँ से डाउनलोड हो जाएगी। न्यू पेज ओपन होगा और आप देखेंगे मेरी फाइल यहाँ पे डाउनलोड हो चुकी है। ऐसा जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप अपनी एक पेज से दूसरे पेज पे रीडायरेक्ट करना चाहते हैं तो दूसरे पेज का यूआरएल आप वहां पे ऐड करें जहां पे मैंने डाउनलोड फाइल का यूआरएल ऐड करा है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि इस प्लगइन का नाम क्या है और इसको कैसे इंस्टॉल करना है। आपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में जाना है, प्लगइन्स में जाना है, ऐड न्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे और सर्च में लिखेंगे क्विक download button. ये वाला प्लगइन है जिसे आपने इंस्टॉल करना है और उसके बाद इसे एक्टिवेट करें। टाइटल में आप अपना यहाँ पे टाइटल लिखेंगे जो भी लिखना चाहते हैं और उसके बाद नीचे आपको ये प्लस का बटन दिख रहा है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर लिखना है डाउनलोड। जैसे ही डाउनलोड लिखूंगा यहाँ पे लिखा आ रहा है डाउनलोड बटन, इसके ऊपर क्लिक करना है और आपके पास ये सारी सेटिंग्स आ गई जो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ।